खाद्य तेल के दामों में गिरावट का दोर लगातार जारी है आलम ये है कि बीते चार महिने में पाम तेल की थोक किमते करीब सत्तर उपे तक घट गई है वहीं सोयबीन रिफाइंड तेल और सरसो तेल में भी गिरावट देखने को मिली है कारोबारियों का कहना है कि अक्षे तरित्या 3 मई को खादे तेलों के दाम अपने रिकोर्ड सतर पर थे तब से लेकर अब तक लगातार इन में गिरावट बनी हुई है दरसल रूस युक्रेन युद के कारण अंतरस्य वजार में बने हलात और इंडोनेशिया द्वारा निर्यात रोक देने के चलते कीमतों में तेजी से भड़ोतरी देखने को मिली थी आपको बता दे कि पाम ओयल, मलेशिया, इंडोनेशिया और सोया ओयल ब्राजिल, शिकागो, अर्जेंटिना से आता है वहाँ पर फिलाल फसल अच्छी बताई जा रही है अब तेल का आयात अधिक होने के कारण तेल के दामों में गिरावट देखने को मिल रही है नया सोया बीन 5,011 रुपे प्रतिक विंचल के भावपर मंडियों में बिक रहा है फिलाल कई शेत्रों में धीमी गती से वर्षा होने के कारण नए पुराने सोया बीन की आवग कम है लेकिन प्लांटों की उँचे दामों पर डिमांड खटने लगी है जिससे सोया बीन के बढ़ते दामों में रुकावट आई है प्लांट खरीदी सोया बीन 5,5-5,5,54 पर प्रतिक विंचल के आसपास देखने को मिल रहा है उधर सोया तेल में भी उँचे दामों पर ग्रहा की काफी कमजोर देखने को मिल रही है और भाव में लगातार गिरावट आ रही है जानकारों का कहना है कि देश में नई फसल की आवक में देरी और पुराने सोया बीन की आवक में धीमी होने से फिलाल सोया तेल में ज्यादा मंदी नहीं लग रही डोलर में मजबूती और अगस्त में इंपोर्ट कम होने के कारण त्यहारों की डिमांड से भारतिय बजारों में तेल और सस्ता होना फिलाल मुश्किल है बिरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स टीवी